नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में एक वर फिर आपका स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं भारत के 1858 का अधिन्या तो दोस्तों 1858 की चार्टर में कंपनी को सासन के लिए चूंकि किसी निश्चित अवधी के लिए प्राधिकरत नहीं किया गया था इसलिए किसी भी सम का हस्तांतरन ब्रेटिस क्राउन को संसत के दुआरा हस्तांतरित हूं किया जा सकता था 1857 एक गदर नियए जाशन की असंतोस जनक नीतिएं ऊगार कर ती ठी जैसे संसत को कमपनी को पदिशूत करने का बहाना मिल गया समराज की सुरक्षा के लिए ब्रेटिस संसद ने कई अधिनियम परत किये जो भारते प्रसासन का अधार बने अठारा सो अंठामन के अधिनियम के प्रमुख प्रावधान निम्न थे पहला प्रावधान था दोस्तो भारत में कमपनी के सासन को समाप्त कर सासन का उतरदायोत ब्रिटिस संसत को सौप दिया गया दूसरा प्रावधान था दोस्तों अब भारत के सासन ब्रिटिस समराजी की ओर से राज सच्यों को चलाना था जिसकी साहता के लिए 15 सदस्य भारत परिशाद का गठन किया गया अब भारत के सासन से सम्बंदित सभी कानूनों एवं कारवाईयों पर भारत सच्यों की स्विक्रती अनिवार कर दी गई तीसरा दोस्तों भारत की गवर्नर जनरल का नाम वायसराय क्राउंड का प्रतिनिदी कर दिया गया था उसे भारत सच्चों की आग्या के अनुसर कार करने के लिए बाद किया गया चौथा दूस्तों भारत मंत्री को वाइस साहराय से गुप्त पत्र ब्योहार तथा ब्रेटिस संसत में प्रती वर्स भारतिया बजट पेस करने का अधिकार दिया गया पांचमी दोस्तों कमपनी की सेवा को ब्रेटिस सासन के आधिन कर दिया गया छटमी दोस्तों इस प्रकार भारत का प्रतम वाइस राय लाइड कैनिंग बना तो एक नमंबर 18 सुंधामन को ब्रेटेन के महरानी विक्टुरिया ने भारत के संबंद में एक मातपून नेतिगत गोसना की इस गोसना की मातपून बातें निम्न थी पहली बात थी दोस्तो भारतिय प्रजा को समराज के अन्य भागों में रहने वाली ब्रेटिस प्रजा के समान माना जाएगा दूसरी दोस्तो भारतिये लोगों के सांत लोग सेवाओं में अपनी सिक्षा योगता तथा विश्वासनिये के आधार पर स्वातन्त रेवम निस्पक्ष भारती में पेदभाव नहीं किया जाएगा तीसरी दूस्तों भारत के लोगों के बहुत एक एवब नहते को नहती के प्रयास किये जाएंगे तो मेदे दूस्तों हमारे द्वारती के जनकारी आपको पसंद आए होगी यदि यह वीडियो आप यूटूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारी यूटूब चैनल को सस्क्राइब करें यदि यह वीडियो आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें कमेंट करें सेयर करें धन्यवाद दूस्तों